जो लोग परेशान हैं नामर्दी से, बहुत अच्छा काम करता है, बहुत ही पावरफुल इससे औषधि बनती है, यानी जिनका वीर्य कम बनता है, टाइमिंग कम रहता है, या फिर जो है सेक्स की इच्छाएं उनके अंदर मरती जा रही हैं, इच्छाएं ही नहीं बनती हैं, या फिर बहुत ही ज़्यादा हस्तमैथुन वगैरह करते रहे हैं और अब जो है उनका वीर्य खराब हो गया है, वीर्य बहुत ही पतला हो गया है, गाढ़ा करना चाहते हैं। उसके बाद जो अगला जो प्रयोग है इस प्याज का, जो लोग शीघ्र पतन से परेशान हैं, यानी कि जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं, या फिर जिनको उत्तेजना कम रहती है, यानी कि ढीले ढाले पड़े रहते हैं, उनके अंदर वो उत्तेजना आती ही नहीं है, बिल्कुल ढीले पड़े रहेंगे, तो उत्तेजना लाने के लिए और शीघ्र पतन को ख़त्म करने के लिए ये जो प्रयोग है बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे सफ़ेद प्याज के बारे में। आप लोगों ने लाल प्याज तो बहुत देखा होगा, देखते हुए आ रहे हैं, उसका सेवन भी करते हुए आ रहे हैं, लेकिन सफ़ेद जो प्याज है ये मार्केट में बहुत कम देखने को मिलती है, लेकिन आपने सुना जरूर होगा। तो ये सफ़ेद प्याज एक्चुअली आयुर्वेद के अंदर जब भी दवा के रूप में, औषधि के रूप में अगर प्याज का नाम लिया जाता है तो उसके अंदर सफ़ेद प्याज का ही नाम लिया जाता है, White Onion यानी सफ़ेद प्याज। तो अगर दवा के रूप में अगर आपको यूज करना है तो आपको सफ़ेद प्याज ही यूज करना है। जो लाल प्याज होता है वो खाने के लिए ठीक है, ऐसा नहीं कि उसके कोई फायदे नहीं है, लेकिन अगर औषधि के रूप में अगर हम बात करें तो सफ़ेद प्याज का बहुत ही ज्यादा महत्व है आयुर्वेद के अंदर। सफ़ेद प्याज कहीं भी दिख जाती है तो आपको जरूर लेकर आना चाहिए, बहुत सारे इसके बेनिफिट्स मिलते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग सफ़ेद प्याज के पूरी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, साथ में इसको कैसे यूज करना है, कैसे सेवन करने पर क्या बेनिफिट्स होता है, किन-किन रोगों के अंदर हमें इसको यूज करना चाहिए और कैसे यूज करना चाहिए, इन सब के बारे में पूरी डिटेल्स में समझेंगे। इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। और दोस्तों, आप लोगों के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से, लाइक के माध्यम से बहुत सारा प्यार मिल रहा है, जिसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें, हम लोग एक से एक वीडियोज लेकर के आते रहेंगे। तो आइए दोस्तों हम बात करते हैं तो सफेद प्याज का जो सबसे बड़ा बेनिफिट्स की जो बात होती है वो कि सफेद प्याज जो है पित्त को शांत करने के लिए दुनिया का सबसे नंबर वन औषधि है। पित्त के रोग जैसे गैस बनना, अपच, खट्टी डकारें आना, मुंह से पानी आना, उल्टी होना या फिर उल्टी जैसे मन का होना, इस टाइप की जितनी सारी प्रॉब्लम है वो सारे के सारे जो है पित्त की वजह से होने वाली परेशानी है। तो इन सब के निवारण के लिए सफेद प्याज बहुत ही कारगर साबित होती है। इसके अलावा गर्मियों के लिए बहुत ही कामयाब औषधि है। गर्मियों के अंदर जो लू लगने की समस्या होती है उसको स्टेंट रोकने में बहुत ही कारगर औषधि है। उसके अलावा जो है आंख के लिए मोतियाबिंद जिनके आंखों में हो जाता है उनको अक्सर ये बोला जाता है कि ऑपरेशन कराना पड़ेगा। मोतियाबिंद को गलाने के लिए बहुत ही पावरफुल औषधि मानी जाती है सफेद प्याज। तो आंखों के लिए जो सफेद प्याज का जो यूज है, ये इसके अंदर और भी कुछ डलेगा, इसका एक फार्मूला है, उस फार्मूले पर हम लोग अलग किसी वीडियो में बात करेंगे, थोड़ी लंबी होगी, स्पेशल हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे। बाकी के और इसके क्या बेनिफिट्स हैं, किन किन रोगों में इसको यूज कर सकते हैं, उसको समझने के लिए आइए हम देखते हैं, साथ ही साथ समझते हुए चलेंगे कि इसको कैसे प्रयोग करना है, क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे, इन सब मुद्दों पर भी हम लोग बात करते हुए चलेंगे। तो आइए समझते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये है सफेद प्याज। इसको हमने अमेज़न से मंगाया हुआ है, बहुत पहले का, औषधियों में यूज होता है और आपको दिखाने के लिए खास करके। तो इस तरीके से आप मंगा सकते हैं चाहें तो। बहुत ही खूबसूरत जो है ये दिखती है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं। औषधि के लिए बहुत अच्छी ये प्याज होती है। तो सबसे पहला जो नुस्खा हम बनाने की बात करेंगे उन लोगों के लिए जो लोग परेशान हैं नामर्दी से, बहुत अच्छा काम करता है, बहुत ही पावरफुल इससे औषधि बनती है। यानी जिनका वीर्य कम बनता है, टाइमिंग कम रहता है, या फिर जो है सेक्स की इच्छाएं उनके अंदर मरती जा रही हैं, इच्छाएं ही नहीं बनती हैं, या फिर बहुत ही ज़्यादा हस्तमैथुन वगैरह करते रहे हैं और अब जो है उनका वीर्य खराब हो गया है, वीर्य बहुत ही पतला हो गया है, गाढ़ा करना चाहते हैं, तो उसके लिए इसका जो नुस्खा है बहुत अच्छा काम करता है। उसके लिए आपको क्या करना है कि आप आधा प्याज काट लें और इसको कद्दूकस पर घिस करके जो है हमने बनाया हुई है, कई वीडियो में दिखाया भी है आपको, उससे इसका रस निकाल लें। आधे प्याज का जितना निकलता है एक कटोरी में रख लें और उसी प्रकार से आप जो है अदरक का कद्दूकस करके आप इसका जो है अदरक का रस निकाल लें, वो रस एक चम्मच होना चाहिए। और उसके बाद जो है उसके अंदर एक चम्मच जो है आप शहद, अच्छी क्वालिटी का शहद जो है उसके अंदर डालें और उसके अंदर आधा चम्मच जो है आप घी, आधा से एक चम्मच भी डाल सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। हल्का गुनगुना रहे, ये सारा का सारा जो मिश्रण है हल्का गुनगुना रहे, गर्म ज्यादा नहीं करना है। और उसके बाद जो है आप इसको सुबह खाली पेट लेना स्टार्ट करें और रात को भोजन के आधे एक घंटे बाद दो टाइम आप इसको लेना स्टार्ट करें। आप देखेंगे कि ये जो आपकी जो प्रॉब्लम है, नपुंसकता की जो प्रॉब्लम है, मात्र ये प्याज के सेवन से वो बिल्कुल भी दूर हो जाएगी। जिनको भी किसी भी प्रकार की जो वीर्य से रिलेटेड प्रॉब्लम है, वीर्य कम बनता है, पतला बनता है, गाढ़ा नहीं बनता, उसकी क्वांटिटी कम है, उन सब के लिए ये सफ़ेद प्याज बहुत अच्छा काम करता है। तो इसके लिए जो है आपको इसे ज़रूर यूज़ करना चाहिए। उसके बाद जो अगला जो प्रयोग है इस प्याज का, वो बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही कारगर साबित हुआ है। इसको करके देखा गया है, बहुत लोगों को बता करके आजमाया हुआ है, बहुत अच्छा काम करता है। इसे आप एक बार जरूर ट्राई करना। वो लोग जो लोग शीघ्र पतन से परेशान हैं, यानी कि जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं, या फिर जिनको उत्तेजना कम रहती है, यानी कि ढीले ढाले पड़े रहते हैं, उनके अंदर वो उत्तेजना आती ही नहीं है, बिल्कुल ढीले पड़े रहेंगे। तो उत्तेजना लाने के लिए और शीघ्र पतन को ख़त्म करने के लिए ये जो प्रयोग है बहुत अच्छा काम करता है। उसके लिए आपको क्या करना है कि दुकान से 100 ग्राम जो है अजवाइन खरीद करके लेकर के आना है। 100 ग्राम अजवाइन जो है आप मांगेंगे तो 100 ग्राम ही देगा, उसकी क्वांटिटी उतना ही रहने दें। उसको एक कटोरी में आप रखें और उसके बाद जो है आप प्याज का रस उतना निकालें जितना में कि वो अजवाइन 100 ग्राम पूरी बिल्कुल भी अच्छे तरीके से भीग जाए, लगभग लगभग वो जो है पूरी डूब जाए, उतना जो है आप प्याज का रस निकालें और उसको जो है उसके अंदर डाल करके एक से दो घंटे तक उसको रखें। उसके बाद जो है थाली में डाल करके आप उसको धूप में सुखाएं। एक से दो दिन में वो पूरी अच्छे तरीके से सूख जाता है। जब वो बिल्कुल करारा सूख जाए तो आप जो है किसी ग्राइंडर में डाल करके और आप उसका पाउडर बना लें। पाउडर बना करके किसी अच्छे टाइट बंद कंटेनर में, किसी डब्बे में, बॉक्स में उसको रख दें अच्छे से, जिसके अंदर हवा ना जा सके, जिसका ढक्कन अच्छा हो, उसको रख दें। और उसके बाद जो है वो एक चम्मच पाउडर और एक चम्मच गाय का घी या आधा चम्मच गाय का घी रखें और एक चम्मच जो है उसके अंदर गुड़, शक्कर, जैसे कि आप ये देख सकते हैं ये गुड़ है, ये पतंजलि में भी मिल जाएगा, वैसे अगर आपको नहीं मिलता है तो पतंजलि स्टोर पे मिल जाता है। इस तरीके से ये गुड़, यानी कि एक चम्मच वो जो पाउडर आपने बनाया अजवाइन और प्याज के रस का सुखाने के बाद जो पाउडर बनाया वो एक चम्मच, एक चम्मच गुड़ और एक चम्मच जो है आप ये गाय का घी वो डाल करके सुबह में जो है और शाम में दोनों टाइम भोजन के बाद, भोजन के आधे घंटे बाद जो है आप इसको खा लें, यानी कि उसको अच्छे तरीके से मेल्ट करके उसको जो है खा लें और उसके बाद जो है आप एक गिलास ऊपर से दूध को आप जो है पी लें। ये मात्र 21 दिन के प्रयोग में ही, 21 दिन तक अगर आप लगातार करते हैं तो ये जो प्रॉब्लम है शीघ्र पतन की और कामोत्तेजना आपकी कम है तो उसके अंदर बहुत अच्छा काम करता है, बहुत जल्द इफेक्ट जो है ये अपना दिखाता है। तो अगर इस टाइप की प्रॉब्लम है तो आप इस प्रयोग को जरूर करके देखें। इसके बाद जो अगला प्रयोग है उसके लिए आपको क्या करना है, आप प्याज का रस निकालें। प्याज का रस एक चम्मच होना चाहिए। उसके अंदर आप थोड़ा सा शहद मिला करके या फिर शहद ना हो तो आप गुड़ भी मिला सकते हैं, उसको अच्छे से मिक्स करके आप इसको चाटें। दिन में तीन बार आप इस प्रयोग को करें। आप देखेंगे कि गले में खराश है या फिर सर्दी जुकाम इस तरीके से है, गला जाम रहता है, गला खराब है, तो उसके अंदर बहुत अच्छा काम करता है। आप इसका प्रयोग जरूर करके देखें, बहुत अच्छा लाभ करता है। इसके अलावा जिनको खून की कमी बनी रहती है या फिर एनीमिया बार-बार हो जाया करता है, उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए। ये खास करके महिलाओं को, जो लोग मासिक धर्म से परेशान रहती हैं, मासिक धर्म अनियमित रहता है, टाइम पर नहीं आता, और खून की कमी बनी रहती है, तो उनके लिए सफ़ेद प्याज बहुत कारगर साबित होता है। इसको आप सलाद के रूप में भी खा सकते हैं या फिर साग सब्जियों में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। हर तरह से ये लाभकारी है, आप इसका सेवन जरूर करें, बहुत अच्छा काम करता है। तो इस तरीके से आप इस इतनी अच्छी औषधि जो सफ़ेद प्याज है कुदरत ने दिया है हमें, आप चाहें तो आप इसे अपने गमले वगैरह में, अपने घर में थोड़ा सा किचन गार्डन बना रखा है तो उसमें उगा भी सकते हैं। इसका बीज भी जो है अमेज़न पर अवेलेबल है, बीज मंगा करके उगा भी सकते हैं और चाहें तो आप इसे ऐसे ऐसे ही प्याज के रूप में मंगा सकते हैं और आप इसका सेवन कर सकते हैं। बहुत ही कामयाब औषधि है ये। तो दोस्तों ये आपने देखा safed pyaj ke fayade के बारे में। अगर कहीं भी दिख जाए तो आप लोग जरूर इसको ले लें, आप इसको इग्नोर ना करें। बहुत ही कामयाब जो है ये औषधि है और सिर्फ औषधि ही नहीं, आप इसको नॉर्मल यूज भी कर सकते हैं। अगर बजट में मिलता है, आपके पास बजट है, इसको यूज कर सकते हैं तो आप इसको जरूर खरीद सकते हैं। अगर मार्केट में नहीं मिलता है और इसकी जरूरत है तो ये अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की कोशिश करूंगा, आप चाहें तो वहां से मंगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ Share करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।